अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ICT ब्रेकर ब्लॉक क्या है और ये कैसे हम इस पर ट्रेड ले सकते हैं। बहुत सिंपल मॉड्यूल है, वीडियो को आपने एंड तक देखना है, किसी पॉइंट को मिस नहीं करना। इस स्ट्रेटजी में हमने क्या करना होता है, एक ट्रेंड को फाइंड करना होता है। मार्केट बुलिश है या बेरिश है, कोई भी टाइम फ्रेम हो सकता है, टाइम फ्रेम का कोई मसला नहीं, one minute, five, fifteen, four hour, daily, hourly, weekly, no problem. तो जब आप ट्रेंड फाइंड कर लेते हैं, आपने फाइंड किया कि price higher high higher lows बना रही है, ठीक है, उसके बाद आप वेट करते हो कि अगर प्राइस किसी भी रिसेंट लोअर हाई को, ठीक है, सॉरी आपके हाँ लोअर हाई को ब्रेक करती है, ब्रेक करने के बाद वापस अगर उसी लोअर हाई के एरिया में आकर रिटेस्ट करती है और आपको रिएक्शन देती है तो उसे ict का ब्रेकर ब्लॉक कहते हैं, ठीक है। अब ये एरिया जो है वो एज अ रेजिस्टेंस काम करेगा, ब्रेकर ब्लॉक एरिया, ठीक है। आपने बेसिक प्राइस एक्शन का रूल पढ़ा होगा, काफ़ी लोग आपने जब आप ict या smc सीखने से पहले आपने सुना होगा कि प्राइस जब हायर हाई हायर लो बना रही होती है तो ये जो एरिया होता है ये सपोर्ट का काम करता है। जो प्रीवियस लोअर हाई है वो आपका जो हायर हाई है वो आपका सपोर्ट का काम करता है, ऐसी बात है ना। और ये वाला जो एरिया है ये भी आपका सपोर्ट का काम करता है, ये वाला। अगर इसको प्राइस ब्रेक कर देती है तो आपका जो स्ट्रक्चर है वो शिफ्ट हो जाता है। सिंपल, आपने ये बात तो सुनी होगी ना। तो इसमें सेम प्रोसेस है कि प्राइस आपका स्ट्रक्चर चेंज करती है, करने के बाद वापस आपके ब्रेकर ब्लॉक एरिया में अगर आती है और उसके बाद आपको एक अच्छा रिएक्शन देती है तो इसे ict का ब्रेकर ब्लॉक कहते हैं, ठीक है। बहुत सिंपल है। और इसके साथ आपने एक चीज़ और ऐड कर लेनी है, फेयर वैल्यू गैप को, तो आपका और सिंपल वो हो जाएगा, ठीक है। सेम बेरिश सिनेरियो में price lower low lower highs बना रही है और उसके बाद क्या होती है, प्राइस शिफ्ट होती है, अपना स्ट्रक्चर शिफ्ट करती है, बेरिश से बुलिश होती है, वापस रिटेस्ट करती है और आपको एक ट्रेड देती है। तो मैं आपको ये जो है ना लाइव चल के यहाँ पे वन मिनट के टाइम फ्रेम पे दिखा रहा हूँ, यूरो यूएसडी का चार्ट है, आप किसी पे भी जाके टेस्ट करो, ठीक है। प्राइस पहले लोअर लो लोअर हाइस बना, लोअर हाइस लोअर लो बना रही थी और फिर क्या हुआ, यहाँ पे न्यूयॉर्क ओपन पे आप देखो कि प्राइस ने एक मोमेंटम दिया और रिसेंट लो को ब्रेक कर दिया, ठीक है। ब्रेक करने के बाद क्या हुआ कि आपका जो है यहाँ पे क्या था, breaker block plus fair value gap, ठीक है। प्राइस ने रिएक्शन दिया और ऊपर गई, ठीक है। जाने के बाद यहाँ पे फिर एक ब्रेकर ब्लॉक था जहाँ पे इस कैंडल ने इतना बड़ा मूव लिया था, तो ये वाली वो एरिया था जहाँ से ब्रेक हुई थी, ठीक है। यहाँ पे आकर प्राइस ने आपको कुछ ना कुछ रिएक्शन दिया, फिर प्राइस ऊपर गई है, आपको एक जगह पे हायर हाई बना रही थी, फिर उसने ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद फिर वापस जब आई है तो आपको इस फेयर वैल्यू गैप प्लस इस ब्रेकर ब्लॉक पे आपको एक अच्छी ट्रेड इसने दी है।
मैं यहाँ पे गोल्ड पे आ जाता हूँ, ठीक है, क्योंकि बेसिकली मैं ज़्यादा गोल्ड पे ट्रेड करता हूँ। तो यहाँ पे गोल्ड के अंदर हम देखेंगे कि क्या हमें कुछ ऐसी ट्रेड मिली है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देखें कि गोल्ड ने यहाँ पे लिक्विडिटी स्वीप की, लिक्विडिटी स्वीप करके ये ब्रेक किया। ब्रेक करने के बाद ये हमारा ऑर्डर ब्लॉक था, ये अपना वो था ब्रेकर ब्लॉक, और यहाँ पे प्राइस आई इस फेयर वैल्यू गैप में और प्राइस ने हमें रिएक्शन दिया। हालांकि मार्केट चौपी थी, कल मैंने कोई ट्रेड नहीं ली इस पर, जूडा स्विंग की ट्रेड बन रही थी, सॉरी नहीं बन रही थी, लेकिन ये सेशन लिक्विडिटी की बन रही थी, जो मैंने आपको कई शॉर्ट वीडियोस में बताई थी कि सेशन की लिक्विडिटी स्वीप होने के बाद आपको ऑपोजिट डायरेक्शन तक ट्रेड मिल सकती है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे उसने किया है, ठीक है। और फिर आप यहाँ पे देख लो, अगर यहाँ पे कहीं आपको मिलेगा, आपको ये सेटअप मिलेगा। अभी ये दरअसल वन मिनट का टाइम फ्रेम है ना, तो आपको ये सेटअप देखने को मिलेगा ही मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे ये आपके लंदन का हाई था, ठीक है, मार्केट ने यहाँ पे इसको ब्रेक किया, ठीक है, ये ये लास्ट आपका लोअर हाई था ना, ऐसी बात है ना, सॉरी। तो यहाँ पे आपका ये लास्ट वो था, लोअर लो था, ठीक है, लोअर हाई था, सॉरी। उसके बाद आपका ये ब्रेकर ब्लॉक था विद फेयर वैल्यू गैप भी है, सही है। तो यहाँ पे प्राइस आई और आपको रिएक्शन दिया अपोजिट साइड की लिक्विडिटी पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिक्विडिटी पे लिक्विडिटी। अगर आप लिक्विडिटी सीख गए तो फिर आपको किसी और चीज़ को देखने की ज़रूरत नहीं, आपको कोई इंडिकेटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिंपल बस ये लाइनों पे और ये डब्बों पे ही काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा है तो मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, आ, मेरी वीडियो को लाइक करें, और मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। It's free of cost, I give more information there as well. So thank you very much.